जहिन मेरे डी येर साथी मैं आपका साथी विकास और आज हम देखने वाले एक प्यारा सा टॉपिक इंगलीज का कच्छा 10 जो आपका 4 मार्च का एक्जाम होने जा रहा है उससे रिलेटेड ये कोस्चन है ठीक है ये जो कोस्चन पूछा जाता है हिंदी से आपको इंगलीज में ट्रांसलेट करने के लिए किते नमबर कराता है चार नमबर कराता है आज जो आपका ये अप दो मिनट का वीडियो आपका चार नमबर कन्फरम करके जाने वाला है क्योंकि ये 2023 के पेपर में पूछा गया कोस् नमबर मिलता चला जाएगा हर एक सेंटेंस का एक एक नमबर रहता है तो हम इसमें आप देखने वाले क्या लिखा है भारत तेजी से उन्नती कर रहा है यानि भारत जो है तेजी से उन्नती कर रहा है इसका इंगलीज तुम्हें बनाना है पहले हिंदी पहले भारत तेजी स requirement है ठीक है तो हम पहला जो sentence है आपको क्या कर रखा भारत तो लिखेंगे इंडिया इज प्रोग्रेसिव रेपेडली भी लिख सकते हैं या फास्ट परसें सही रहेगा तो एक सिंटेंस हमने ये कवर किया लिखा है यह यह परगती सील देश है तो क्या लखाएंगे इट इज डवलपिंग कंट्री मतलब देखा जाए भारत है ठीक है डवलपिंग कंट्री तो यहाँ पर क्या लिख दिया है यह लिख दिया है ठीक है तो क्या लिखेंगे इट इज डवलपिंग कंट्री तो आपका क्या होजा है का यह आपका काम बन गया इसमें नेस्ट पॉइंट में लिखा है जनसंख्या और बढ़ती कीमते बड़ी समस् हो गई है ठीक है तो क्या लिखेंगे पापुलेशन एंड राइजिंग यानि राइजिंग प्राइज आद बिग प्राबलम फुली स्टाप आपको लगा देना इसमें लास्ट इन फाइनल यदि हम इन्य नियंत्रीद कर ले तो हमारा देश क्या होता महान बन सकता है तो इंडिया है ठीक हो क्या हो सकती ग्रेट हो सकती तो एक बार तेजी से देखते हैं ठीक है लिखा है भारत तेजी से उन्नती कर रहा तो इंडिया जे प्रोग्रेसिव फास्ट बिलिख सकते हैं यह एक परगती सील देश है इटीज डवलपिंग कंट्री जनसंक्या बढ़ती कीमते बड़ी समस्य है तो population and rising problem ठीक है यानि rising price rising price are the big problem है ठीक है if you control ठीक है if we control these our country can become great हो सकती तो आपको क्या कर देना fully stop लगा देना तो यह आपका प्यारा साथा क्या 2023 में जो हिंदी से translate करने का ठीक तो आज के लिए बस इतना है फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो में नेस्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई और टेक के